हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं Vishwajeet Singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Delhi University के नए नोटिफिकेशन जो 4 जून 2020 को रिलीज़ किया गया है। दोस्तों, बहुत सारे बच्चे EXAM को लेकर बहुत परेशान हो रहे थे, ठीक है, स्पेशली जो फ़र्स्ट ईयर और nd ईयर के स्टूडेंट्स थे वो कुछ ज़्यादा ही परेशान हो रहे थे, क्योंकि दोस्तों थर्ड ईयर के जो स्टूडेंट्स थे, जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट थे, चाहे SOL के हों चाहे NCWEB के हों, उनके पता चल चुका था कि EXAM कैसे होने वाला है, कब होने वाला है, डेट शीट आ चुकी थी, ठीक है, तरीका पता चल चुका था, सब कुछ। पर फ़र्स्ट ईयर वालों का कुछ भी क्लियर नहीं था, फ़र्स्ट और nd ईयर वालों का कि EXAM होगा कि नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे अफवाहें ये चल रही थी कि EXAM नहीं होगा, कैंसिल हो जाएगा EXAM. बहुत सारी अफवाहें ये चल रही थी कि बच्चों को प्रमोट कर दिया जाएगा, ठीक है, बहुत सारी अफवाहें चल रही थी कि EXAM लिया जाएगा, ऑफलाइन होगा, ऑनलाइन होगा, इस तरह से बहुत सारी अफवाहें चल रही थी। Delhi University ने उन सभी अफवाहों को रोकते हुए एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया जिसके अंदर में बताया गया है कि EXAM किस तरह से होगा और EXAM होगा भी तो क्या प्रोसेस होगा EXAM का, ठीक है, अगर EXAM नहीं लेते तो क्या करेंगे, ये सारा कुछ बताया गया है, ठीक है। तो नोटिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नोटिफिकेशन को अगर एक लाइन में अगर मैं डिफाइन करूँ दोस्तों, तो इसमें ये बात की गई है कि जो फ़र्स्ट और nd ईयर के स्टूडेंट्स हैं उन्हें प्रमोट कैसे किया जाए, ठीक है। प्रमोट करने के मेथड पे बात की गई है कि हम कैसे प्रमोट कर सकते हैं, बट पूरे नोटिफिकेशन में कहीं भी डायरेक्टली तौर पे ये नहीं कहा गया है कि हम प्रमोट करेंगे, ठीक है। उसमें से एक तरीका ये बताया गया है कि हम बिना EXAM लिए किस तरीके से हम बच्चों को प्रमोट कर सकते हैं, अगली क्लास में भेज सकते हैं। प्रमोट का अर्थ ये होता है दोस्तों कि बिना EXAM लिए, मतलब बच्चों के बिना EXAM लिए ही अगले सेशन पे तरक्की कर देना, ठीक है, आगे भेज देना, ये प्रमोट कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसके बारे में बात करेंगे। इस नोटिफिकेशन में ये बात की गई है कि अगर हम किसी बच्चे को प्रमोट करते हैं तो उसकी गाइडलाइन क्या होगी, ठीक है। ऐसी नहीं है ना कि बिना EXAM लिए किसी भी बच्चे को हम पास कर देंगे, इस तरह से तो हमारा पूरा जो एजुकेशन सिस्टम है वो बिगड़ जाएगा, ठीक है। बच्चों को बच्चों को नंबर हम किस बेस पे देंगे? अगर आपको फ़र्स्ट ईयर में नंबर नहीं मिले तो nd ईयर और फाइनल ईयर के बाद जब आप आगे एडमिशन के लिए जाओगे तो किस बेस पे आप एडमिशन लोगे किसी कॉलेज में, या कोई भी डिग्री कैसे प्राप्त करोगे, चाहे एमए करो चाहे कोई और भी डिग्री करो, तो उसके लिए आपको ग्रेजुएशन की डिग्री माँगता है, ग्रेजुएशन में नंबर मांगते हैं। तो अगर फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो वहाँ पे नंबर नहीं मिले आपको, प्रमोट कर दिया गया, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी होगी, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर में हम बात करेंगे कि जो भी गाइडलाइंस और पॉलिसी है रिलेटेड आपके क्या रिजल्ट को लेकर कि किस हिसाब से रिजल्ट आपका दिया जाए, ठीक है। क्योंकि मैं मार्क्स की बात कर रहा हूँ, रिजल्ट की बात कर रहा हूँ, क्योंकि आपके जब फाइनल ईयर कंप्लीट करने के बाद आप किसी कॉलेज में एडमिशन के लिए जाओगे तो वहाँ पे आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री मांगेगा, भाई ग्रेजुएशन की डिग्री दिखाओ, ग्रेजुएशन की डिग्री में आपके नंबर मांगे जाएंगे, आपके रिजल्ट की बात की जाएगी, ठीक है। तो इस नोटिफिकेशन को लास्ट तक देखिए, इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, सही से समझिए। आपके बहुत सारे जो भी क्वेश्चंस होंगे, I hope so इस वीडियो के थ्रू आपके सारे क्वेश्चन क्लियर कर हो जाएगा, ठीक है। इन सभी क्वेश्चनों का आंसर खुद Delhi University ने इस नोटिफिकेशन में दिया है। अगर आप इस नोटिफिकेशन को देखना चाहो तो Delhi University के ऑफिशियल साइट पे जाके देख सकते हो। और इस नोटिफिकेशन को Delhi University के जो SOL, जो school open learning है, उसने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे डाल रखा है, ठीक है। इसके अगर आप SOL पे जाना चाहो तो S O L dot du.ac.in पर जाकर चेक कर सकते हो। ठीक है, वहाँ पे नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, जहाँ पे exam guidelines, policy related grade और रिजल्ट करके लिखा होगा टॉपिक। ठीक है, आप वहाँ पे देख सकते हो अच्छे से। चार से पाँच पेज का नोटिफिकेशन है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ़र्स्ट ईयर और nd year स्टूडेंट्स के लिए। अब हम बात करते हैं कि इस नोटिफिकेशन के अंदर में कहा क्या गया है। ठीक है, आई आई होप सो आपको समरी समझ में आ गई है कि क्या था नोटिफिकेशन, क्या नहीं था। अगर कुछ भी प्रॉब्लम आती है कहीं भी नोटिफिकेशन में दो, दोस्तों कि आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। ठीक है, सबसे पहले अगर हम बात करें इस नोटिफिकेशन की, तो ये नोटिफिकेशन चार तारीख को ही रिलीज़ हुआ है, मतलब आज के दिन ही रिलीज रिलीज़ हुआ है। सब्जेक्ट अगर इसकी बात करो तो ये सब्जेक्ट किसके लिए बात की जा रही है, गाइडलाइंस और पॉलिसी की बात की जा रही है। गाइडलाइंस और पॉलिसी क्या होती है, एक तरह से रूल और रेगुलेशन। ठीक है, रूल और रेगुलेशन, टर्म कंडीशन आप कहते हो ना, टर्म और कंडीशन कि भाई ये ऐसे देना है, ये ऐसे देना है, ये ऐसे चलना है, ये ऐसे करना है, ये ऐसे करना है, मतलब एक तरह से पूरी तरह से पाबंदियां हैं, रूल है, रेगुलेशन है कि अगर हम किसी बच्चे को प्रमोट करेंगे तो क्या रीज़न होगा, कैसे हम कर सकते हैं, ये सारा कुछ किसके रिगार्डिंग, रिगार्डिंग आपके ग्रेडिंग सिस्टम के और रिजल्ट के। ठीक है, अब ये पूछा जा रहा है कौन कौन से स्टूडेंट्स के लिए, तो जो भी सेमेस्टर, टर्म और ईयर के स्टूडेंट्स हैं, चाहे यूजी हो चाहे पीजी हो, ठीक है, किसी भी स्ट्रीम के हो, चाहे आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, किसी भी स्ट्रीम से बिलोंग करते हो उन सभी के लिए। ठीक है, कौन कौन से, तो इंक्लूडिंग SOL और NCWEB। ठीक है, स्पेशली यहाँ पे मेंशन किया गया है SOL और NCWEB को भी मेंशन किया गया है। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि थर्ड ईयर के जो भी स्टूडेंट्स हैं उनका OBE के थ्रू EXAM होने वाला है, ये पहले ही नोटिफिकेशन आ चुका है। ठीक है, तो पहले ये भी कहा जा रहा था कि ये आपको आई होप सो सब्जेक्ट समझ में आ गया। अब आगे बात करते हैं फटाफट। ठीक है, जैसे कि पहले ये भी कहा जा रहा था दोस्तों कि EXAM जो होगा हमारा ऑफलाइन होगा। ऑफलाइन मतलब क्या, हमारा सेंटर बनेगा, सेंटर के अंदर में जाकर पहले की तरह, हमेशा पहले की तरह EXAM होगा, लेंगे। ठीक है, पर हमारे Delhi University के सामने दो ऑप्शन थे, एक तो हमारा ऑफलाइन, ठीक है, ऑफलाइन के सामने Delhi University को बहुत सारी नॉर्म्स, रूल, रेगुलेशन फेस करने थे, किसके, सेंट्रल गवर्नमेंट के, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने बहुत सारी पाबंदियां लगा दी थी। किस तरह की, कि अगर मान लो आप ऑफलाइन EXAM करवाते हो तो भीड़ को कैसे मैनेज करोगे, सबसे पहला चीज़ ये, सोशल डिस्टेंस कैसे बनाओगे, दूसरी चीज़ ये। ठीक है, इतनी बड़ी संख्या में आप EXAM कैसे कंडक्ट करवाओगे, ठीक है, ये भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी Delhi University के लिए। ठीक है, ये सारी चीज़ें। और लॉकडाउन में बहुत सारे बच्चे एक जगह से दूसरे जगह पलायन कर चुके, तो उन्हें कैसे कांटेक्ट करोगे, ये भी एक बहुत बड़ा मेजर इशू बन के सामने आया। ठीक है, तो ऑफलाइन में ये प्रॉब्लम थी। अब ऑनलाइन की बात करते हैं, तो ऑनलाइन वाले में क्या था कि जो थर्ड ईयर के फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं उनका EXAM देना कंपलसरी कर दिया गया कि भाई आपको OBE के थ्रू EXAM दोगे, open book examination. Open book examination क्या होता है, जहां पर आप किताबों की हेल्प के थ्रू, हेल्प से लेकर आप EXAM दे सकते हो। जो भी आपके बुक है, आपके जो भी सपोर्टिंग मटेरियल है, उसकी EXAM हेल्प लेकर आप अपना EXAM देख सकते हो घर पे बैठे बैठे। ठीक है, क्वेश्चन पेपर आपके एग्जामिनेशन पोर्टल पे मिल जाएगा। ठीक है, ईमेल आईडी जो भी है एग्जामिनेशन पोर्टल पे मिल जाएगा, वहाँ से आप कर सकते हो, ये तरीका बताया गया। फ़र्स्ट ईयर और nd ईयर के स्टूडेंट्स के लिए भी यही तरीका था, पर जो Delhi University था उसको ये तरीका उतना ज़्यादा सुटेबल नहीं लगा फ़र्स्ट और nd ईयर के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। पूरे फाइनल ईयर के लिए उन्होंने फाइनल किया और वो डेट शीट भी लॉन्च कर दी। तो फ़र्स्ट और nd ईयर का यहाँ पे बताता है कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण ये सारा चीज़ होता है जहाँ पे ये कर नहीं पाते हैं, ठीक है। और फ़र्स्ट ईयर के जो सिलेबस था वो भी पूरा नहीं हो पाया क्योंकि लेट सेमेस्टर शुरू होता है उनका, और इस बार जो था उनको दो सेमेस्टर में बांट दिया गया था, फ़र्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर करके, ठीक है। तो उनका सेमेस्टर भी पूरा नहीं हो पाया, ना शुरू हो पाया सही सही, ये सारी चीज़ें थी, बहुत सारे रीजंस थे, ठीक है, फ़र्स्ट और nd ईयर को लेकर, क्योंकि उनका लेट एडमिशन शुरू होता है, लेट एग्जाम होता है, लेट रिजल्ट निकलता है, तो बहुत सारे रीजंस यहाँ पे बन जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं जो मेन टॉपिक है, जो यहाँ पर हम बात करें जिस टॉपिक पे प्रमोट कैसे किया जाएगा, क्या तरीका है प्रमोट करने का। तो दोस्तों यहाँ पे डायरेक्टली किसी को भी प्रमोट नहीं किया जा रहा। जैसे कि प्रमोट करने का एक सिंपल सा मतलब क्या होता है, दो तरीके होते हैं प्रमोट करने के। पहला तरीका क्या होता है दोस्तों कि मान लो कोई बन, कोई भी बच्चा फ़र्स्ट ईयर में है, ठीक है, बिना EXAM लिए ही उसे nd ईयर में भेज दिया। इसमें बच्चों का तो फायदा हुआ कि बिना EXAM लिए भेज दिया, पर नुकसान भी क्या है कि यार आपको अगर बिना EXAM लिए भेज दिया गया तो आपका एक तो पता नहीं चला कि भाई आपके अंदर कितनी क्वालिटी है क्या है, ठीक है। आपकी क्वालिटी आपको जज नहीं करना है, आपकी क्वालिटी क्या है आपके नंबर बताते हैं कि भाई नंबर क्या है, क्या मिला है, और वही नंबर के बेस पे आप आगे किसी कॉलेज में एडमिशन ले पाते हो, ठीक है, ग्रेजुएशन के बाद ये चीज़ें होती हैं। दूसरा तरीका यहाँ पे ये बताया गया प्रमोट करने के लिए कि भाई हम क्या करते हैं, एक असाइनमेंट ले लेते हैं, ठीक है। मैंने असाइनमेंट की वीडियो बनाई थी पहले कि कौन-कौन से असाइनमेंट आएंगे, इंटरनल असाइनमेंट होंगे, ठीक है, मॉक टेस्ट होगा, वाइवा होगा, ये अलग-अलग तरह की चीज़ें, ठीक है। वीडियो कॉलिंग के थ्रू भी असाइनमेंट लिया जा सकता है, वाइवा लिया जा सकता है, प्रैक्टिकल असाइनमेंट लिए जा सकते हैं, वर्क दिया जा सकता है, ठीक है, अलग-अलग तरह के प्रैक्टिकल्स दिए जा सकते हैं। तो ये सारे मैंने बताया था, थ्योरी भी दी जा सकती है लिखने के लिए, घर पे प्रैक्टिकल बनाने के लिए मैंने बताया था एक वीडियो के अंदर में आपको, ठीक है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उस वीडियो का, तो उसको देख सकते हो जाकर, आपको अच्छे से समझ में आ गया क्या क्या चीज़ें था। तो यहाँ पे ये कहा गया सेकंड टाइप में कि बच्चों को हम क्या करते हैं कि जो भी मतलब है ना इंटर मतलब इंटरनल असाइनमेंट ले लेते हैं, इवैल्यूएशन ले लेते हैं, एक तरह से असाइनमेंट उनसे सबमिट करवा लेते हैं और उसी असाइनमेंट के बेस पे हम पचास परसेंट मार्क्स दे देते हैं, ठीक है। फिफ्टी परसेंट जो मार्क्स होगा हम किसके बेस पे दे देते हैं, उन असाइनमेंट के बेस पे, और फिफ्टी परसेंट जो मार्क्स बच जाएगा हम क्या किसके बेस पे दे देंगे, पिछले ईयर उन्होंने जो EXAM दिया होगा, जो भी पिछले ईयर में, अगर मान लो nd ईयर का स्टूडेंट है तो उसने फ़र्स्ट ईयर में EXAM दिया होगा तो फ़र्स्ट ईयर के EXAM के बेस पे उसको फिफ्टी परसेंट मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। ये भी यहाँ पे बताया गया, समझ में आता है। अब बहुत सारे बच्चे ये पूछेंगे कि सर मैं nd ईयर का हूँ, समझ में आ गया कि मेरा फ़र्स्ट ईयर के EXAM पे बेस पे मिल जाएगा, पर जो फ़र्स्ट ईयर के हैं तो उसका क्या होगा, ठीक है, तो वो आगे भी देखो, आगे भी उसका भी सोल्यूशन मिल जाएगा आपको, ठीक है।
अब यहाँ पे हम बात करते हैं आगे के लिए, तो यहाँ पे अब फर्स्ट ईयर वाला, जैसे कि आपका जो क्वेश्चन था कि फर्स्ट ईयर वालों के साथ क्या होगा भाई, कि nd year वाला तो फर्स्ट ईयर के बेस पे उसको मिल जाएगा 50% और 50% असाइनमेंट के बेस पे, बाकी क्या हुआ फर्स्ट ईयर वालों के साथ, तो यहाँ पे फर्स्ट ईयर वालों के लिए कहा जा रहा है कि जो भी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है उनको 100% जो नंबर होगा वो असाइनमेंट के इवेल्युएशन के बेस पे ही मिलेगा, ठीक है। वहाँ पे दो पार्ट नहीं यही थे, जैसे फर्स्ट nd year वालों के लिए दो पार्ट थे कि 50% आपके पिछले साल के EXAM के नंबर पे मिल जाएगा और 50% आपके इस तरह के असाइनमेंट जो भी आप सबमिट करोगे उसके बेस पे मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे nd year वालों के लिए, पर फर्स्ट ईयर वालों के लिए क्या था कि 100% भाई आपको बनाकर ही असाइनमेंट ही देना है, उसी के बेस पे आपको नंबर मिलेगा। अब कई सारे क्वेश्चन ये भी बनते हैं बच्चों के कि असाइनमेंट हम कहाँ से लेंगे, ठीक है, असाइनमेंट हमें कैसे मिलेगा, ठीक है, असाइनमेंट में क्या आएगा, ठीक है, असाइनमेंट कितने नंबर का होगा, किस तरह का होगा, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन तो होंगे ही होंगे। और साथ साथ ये भी क्वेश्चन बनेगा कि असाइनमेंट में क्या पूछा जाएगा, इस तरह के क्वेश्चन आपके मन में होंगे। तो सभी का आंसर खुद Delhi University ने ही दिया है, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ पे जैसे कि दोस्तों मैं बता दूं कि बोला गया कि 50% आपके आ, मतलब जो पिछले साल का EXAM था उसके बेस पे ले लिया जाएगा, 50% आपके परफॉर्मेंस जो लास्ट ईयर में किया था उसके बेस पे, और 50% आप जो सबमिट करवाओगे उसके बेस पे ले लिया जाएगा, ठीक है, जो अभी प्रैक्टिकल वैक्टिकल करवाओगे उसके बेस पे, ठीक है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो भी SOL और NCWEB के क्वेश्चंस फॉर असाइनमेंट होंगे वो कोर्स स्टडी बेस्ड पे ही होंगे, ठीक है। जो भी आपको पढ़ाया गया है, जो भी आपका सिलेबस है, ठीक है, सिलेबस जो भी है आपका उसी के बेस पे लिया जाएगा, सिलेबस के बेस पे लिया जाएगा, सिलेबस एप्लीकेबल है, ठीक है। मतलब ये नहीं कि कोई बाहर से आउट ऑफ द टॉपिक पूछ लिया, कुछ भी असाइनमेंट दे दिया, जो आपका सिलेबस है उसी के बेस पे वहाँ पे क्वेश्चंस पुटअप किए जाएंगे असाइनमेंट के लिए, ठीक है। समझ में आता है SOL और NCWEB वालों के लिए स्पेशली, ठीक है। आगे देखें दोस्तों, तो यहाँ पे जैसे कि NCWEB और SOL वालों बच्चों के लिए कहा जा रहा है कि जो कैलेंडर है, शेड्यूल कैलेंडर गाइडलाइंस असाइनमेंट, ठीक है, यहाँ पे पहले ही बता चुका है कि क्या हैगा, किस तरह से होगा, ठीक है, गाइडलाइंस के तहत ही करना है, यूजी और पीजी स्टूडेंट सभी के लिए है, ठीक है। बार बार बच्चे ये पूछ रहे थे कि सर ये तो यूजी वाले के लिए निकला, पीजी के लिए नहीं, तो यूजी पीजी के लिए सभी के लिए है कि रजिस्टर्ड स्टूडेंट जो भी हैं, ठीक है, जो भी इवेल्युएशन देना चाहते हैं या जो भी दे रहे हैं, ठीक है, उन सभी के लिए। और डिपार्टमेंट कुछ भी अगर जानकारी होता तो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट से जाकर संपर्क करें जो भी आपके पढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे कहा जा रहा है, यहाँ पे ये अगला पॉइंट अगर देखोगे दोस्तों चौथा नंबर, तो all question for assignment based evaluation shall be applicable, ठीक है। यहाँ पे मतलब एक तरह से जो भी जो क्वेश्चन होंगे ना, इवैल्यूएशन जो भी आपके सिलेबस है, ठीक है, आप उसके बेस पे ही एप्लीकेबल किए जाएंगे, सारा चीज़ वही लिया जाएगा, ठीक है। और जो क्वेश्चन है वो असाइनमेंट है वो एक पोर्टल पे, एक ऑनलाइन पोर्टल बना दिया जाएगा, ठीक है, मान लो क्रिएट कर दिया जाएगा कोई भी पोर्टल, उसी के ऊपर सबमिट करना है, ठीक है। यहाँ पे ये भी बात किया जा रहा है, ठीक है, वहाँ पे ही सबमिट करना है या वहीं से लेना है, इसके बारे में बात की जा रही है। अब बच्चे बोलेंगे ना कि मैंने मान लो लिख लिया, अब उसको सबमिट कैसे करूँ, तो बेटे आप अपलोड कर सकते हो, सॉरी आप अपलोड कर सकते हो, फोटो क्लिक करके डाल सकते हो और पीडीएफ बनाकर डाल सकते हो, ठीक है। वहाँ पे एक पोर्टल बना दिया जाएगा, नहीं एक ऑनलाइन लिंक आपको दे दिया जाएगा, उसी लिंक पे आपको डालना होगा, ठीक है। समझ में आता है।
आगे देखोगे दोस्तों तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो भी असाइनमेंट्स होंगे, ठीक है, assignment shall be accepted with the different defined period which we shall, मतलब जैसे बहुत सारे बच्चे ये क्वेश्चन जरूर पूछ रहे होंगे कि सर कितने दिन में बनाकर भेजना है, क्या करना है, ठीक है, सारा चीज़ हैगा, ठीक है। डिलीवरी क्वेश्चन पेपर जो भी होगा ना, आपके जो एड्रेस आपने ईमेल एड्रेस दिया है, देखो यहाँ पे बताया जा रहा है कि ई मोड जो होगा क्वेश्चन पेपर डिलीवर किया जाएगा, आपके तक पहुंचेगा, ठीक है, वो ई मोड में पहुंचेगा, ठीक है। ई मोड मतलब इंटरनेट के थ्रू जो होता है ना, इंटरनेट, ठीक है, उसके थ्रू पहुंचेगा, ठीक है। ई एड्रेस पे, ई एड्रेस मतलब जो भी आपका ईमेल एड्रेस हो, ठीक है, इंटरनेट का जो भी एक्सेस का एड्रेस दिया होगा आपने, सबमिट करवाया होगा, रिकॉर्ड में उनके अवेलेबल होगा, उसी बेस पे पहुंचेगा, ठीक है, ये भी कहा जा रहा है। दूसरी एक चीज़ तो ये कहा गया कि मतलब सबमिट करवाने के लिए वो पोर्टल देंगे, ठीक है, सबमिट करवाने के लिए पोर्टल देंगे, पर क्वेश्चन पेपर मिलेगा कैसे, तो जो भी उनके पास आपसे कम्युनिकेट करने का जो भी चीज़ होगा उनके रिकॉर्ड में, उसके बेस पे वो आपको रिलीज़ करेंगे क्वेश्चन पेपर, उसी के बेस पे फिर आपको वापस उन्हें रिप्लाई करना है, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे ये बात की जा रही है। और देखते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि जो भी मतलब स्टूडेंट्स होंगे, मतलब अगर कोई स्टूडेंट छूट जाता है, ठीक है, अगर कोई स्टूडेंट छूट गया, अगर मान लो कोई दे नहीं पाया गलती से किसी कारण से, या यहाँ पे नहीं है या कहीं फंसा हुआ है कुछ भी, तो उसके लिए दो एक तरीका ये भी बताया गया कि लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे सेमेस्टर को दो पार्टों में बांट दिया गया इस बार, ओड और इवन नंबर, ठीक है, ओड और इवन करके दो सेमेस्टर शुरू कर दिया है कि अगर मान लो जो इस बार नहीं दे पाता EXAM या रह जाता है या बैक आ जाती है, किसी तरह से नंबर कम आते हैं, वापस उसको इंप्रूवमेंट भरना है, सारी चीज़ें आती हैं, तो वो ओड सेमेस्टर में अप्लाई कर सकता है या फिर इवन सेमेस्टर में उसके देने के लिए ट्राई कर सकता है, वेट कर सकता है। इस तरह की चीज़ें भी यहाँ पे कही जा रही है, ठीक है। यहाँ पे साथ साथ में ये भी कहा जा रहा है कि जो भी स्टूडेंट्स होंगे उनको प्रमोट कर दिया जाएगा, ठीक है, डायरेक्टली प्रमोट कर दिया जाएगा नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट सेमेस्टर में, यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है दोस्तों। दोस्तों जैसे कि आठवां पॉइंट देखोगे आप यहाँ पे, तो यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड के बारे में बात की जा रही है कि अगर मान लो बहुत सारे स्टूडेंट ये भी होते हैं कि for the subject which is help from previous year, मान लो कई सारे स्टूडेंट्स ये भी होते हैं कि जैसे पिछले साल में बैक था, अगर मान लो मैंने फ़र्स्ट ईयर पास किया, फ़र्स्ट ईयर का एक सब्जेक्ट मेरा क्या है, ई आर लगा हुआ है, बैक आया हुआ है, ठीक है, ई आर लगा हुआ है, बैक आया हुआ है, अब nd year में हूँ, तो वो भी उस सब्जेक्ट के साथ आगे जाएगा, ठीक है, वो भी उसको मतलब इसी तरह से देगा, EXAM देगा, जो भी है वो उसको भी करना पड़ेगा, यहाँ पे ये कहा जा रहा है, और उसी के बेस पे वो प्रमोट कर दिया जाएगा नेक्स्ट ईयर में, ठीक है, नेक्स्ट ईयर में प्रमोट कर दिया जाएगा उसे भी, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है, यहाँ पे साफ साफ पहली बार यूज़ किया गया पूरे लेटर में प्रमोट करने का, ठीक है, ये ये यहाँ पर पहली बार यूज़ हुआ है, ठीक है। जिस तरह से अगर कोई फेल हो जाता है या फिर ही सी कोई भी फेल हो गया, ठीक है, एब्सेंट एब्सेंट है या कुछ और नहीं हो पा रहा है, तो वो नेक्स्ट ईयर भी इस EXAM को दे सकता है, नेक्स्ट ईयर भी ट्राई कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके लिए भी मैं पहले ही बता चुका हूँ कि ऑड और इवन नंबर के ज़रिए, ऑड और इवन सेमेस्टर का मतलब वो किया गया है कि ऑड ऑड टाइमिंग पे या इवन टाइमिंग पे वो EXAM दे सकता है। साथ साथ दोस्तों यहाँ पे एक और नोटिफिकेशन जो इंपॉर्टेंट है सभी के लिए कि जो भी एक्स स्टूडेंट है, अब एक्स स्टूडेंट क्या होते हैं, जो रिटायर हो चुके हैं कॉलेज से, ठीक है। मान लो मेरा तीन साल का कोर्स था, तीन साल ख़त्म हो चुके हैं और फिर भी मेरा एक फ़र्स्ट ईयर का एक सब्जेक्ट में बैक है तो मैं एक्स स्टूडेंट कहलाऊंगा, या nd year का कोई एक सब्जेक्ट में बैक है तो एक्स स्टूडेंट कहलाऊंगा। तो उन सभी का जो EXAM होगा ओ बी ई मोड के थ्रू होगा, ठीक है। ये नहीं है कि भाई फ़र्स्ट ईयर वालों का तो इस तरह से प्रैक्टिकल लिया जा रहा है तो हम थर्ड ईयर के हैं, मेरा एक सब्जेक्ट में बैक है, मतलब फ़र्स्ट ईयर के एक सब्जेक्ट में बैक है पर मैं पास कर चुका हूँ कॉलेज, तो मेरा EXAM ओ बी के थ्रू ले लो या फिर उसके थ्रू, ऐसा नहीं, सभी का ओ बी ही लिया जाएगा, ये कहा जा रहा है यहाँ पे सिंपली, समझ में आता है। अब देखो दोस्तों, ये तो फर्स्ट मतलब ऊपर में जो हम बात कर रहे थे वो nd year के नॉर्मल स्टूडेंट्स के लिए था। यहाँ पे फ़र्स्ट ईयर के ना सेमेस्टर स्कीम के थ्रू कि भाई फ़र्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट्स के लिए क्या रूल है, क्या क्या रेगुलेशन है, इसके बारे में अगर बात करें तो जो फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं दोस्तों, आपको पता होगा Delhi University ने 2019 में सी बी सी एस सिस्टम लागू कर दिया था, क्रेडिट बेस्ड सिस्टम, जिसमें हमें ग्रेड के ऊपर नंबर मिलते हैं, ठीक है। तो जो भी सी बी एस रूल है वो सारे एप्लीकेबल होंगे यहाँ पर, इसके बारे में बात की जा रही है दोस्तों, ठीक है। जो भी C B S, C B C S rule है वो सारे एप्लीकेबल होंगे, ठीक है। क्रेडिट बेस पे जो नंबर मिलते थे उसी तरीके से नंबर मिलेंगे। अगर कोई किसी बच्चे को फिर भी लगता है कि मुझे ना अपना इंप्रूवमेंट भरना है या ई आर आ गया, बैक आ गया, तो वो जनवरी 2021 में अपना अप्लाई कर सकता है वापस से, या फिर इवन सेमेस्टर मई और जून के अंदर में 2021 में अपना वापस से अप्लाई कर सकता है। तो ये पूरा नोटिफिकेशन था दोस्तों जो यूजी और पीजी सभी तरह के कोर्सेज पे मतलब एप्लीकेबल है, ठीक है। फ़र्स्ट nd year के स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली ये गाइडलाइन है, जिनको कन्फ्यूजन था कि EXAM मेरा होगा या नहीं होगा, तो अब आपको क्लियर एकदम सिंपल से क्लियर करूँ दोस्तों तो EXAM आपका होगा, ठीक है। EXAM की जगह पर आप यही असाइनमेंट दोगे। अगर आपको असाइनमेंट से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चंस हों तो मैंने आपको एक पहले ही वीडियो बना चुका हूँ असाइनमेंट के ऊपर में, ठीक है। तो आप वहाँ पे जाके उसको भी देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा मैं, ठीक है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं, जो भी आपका क्वेश्चन हो EXAM से रिलेटेड हमसे ज़रूर पूछें, ठीक है। और दोस्तों जो भी अगर कुछ भी ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है तो Delhi University के ऑफिशियल साइट पे जाके चेक करें, ठीक है। इधर उधर की चीज़ों पे विश्वास ना करें, क्योंकि आज के समय में बहुत ज़्यादा फेक न्यूज़ एक जगह से दूसरी जगह बहुत जल्दी वायरल हो रहे हैं, ठीक है। तो फेक न्यूज़ से बचें, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है आज के समय में। और दोस्तों अब वीडियो लेट बनाने का रीज़न यही था क्योंकि Delhi University ने इसे अपडेट नहीं किया था। आपने बहुत सारे न्यूज़ और अलग अलग टीवी चैनल्स पे इस तरह की न्यूज़ें सुन रहे थे कि प्रमोट कर दिया जाएगा, ये होगा वो होगा, पर Delhi University ने खुद अपडेट नहीं किया था। Delhi University का आज अपडेट आया है, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो फ्रेंड्स अपने जो भी दोस्त हैं, जो भी फ़र्स्ट nd year के स्टूडेंट्स के हैं आपके पास आसपास में, तो उन्हें हमारी वीडियो का लिंक ज़रूर दें, क्योंकि ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जितने ज़्यादा लोगों तक ये पहुंचेगा उनको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, वो अपने EXAM के लिए प्रिपरेशन प्रिपेयर कर पाएंगे, ठीक है, उनके अपनी तैयारी कर पाएंगे, तो बहुत अच्छा रहेगा सभी के लिए दोस्तों। तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें। Thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye friends.